वेल्कम टू प्रियांकास कीचन आज हम बनाने मले है पालक पूरी पालक पूरी बनाने के लिए आपको क्या-क्या चीज की आवशकता है पालक घेवुका आटा तील नमक तीन या चार हरी मिर्च छोटी एक इंच अद्रक एक दो लसन ऐज र्चवाइन कुमन सीज मीज छीरा पहले आबको ये जो पालक है उसको मिक्सर में घ्राइं र्च करना है मीस उसकी पेस्ट करना है उसमें मैं दालती हूँ अलि मिर्च ये अद्रक और लसनlar इस सबको घ्राइंण करना है मीस उसकी आची तरद ऐसे पैस्ट बनाना है देखो मैंने दो कप आता लिया था इसलिए मैंने दो कप मेंसे दो बाउल पालक लिया था उसके अच्छे तरह से पेस्ट की है इसमें अभी मैं डालती हूं नमक और जिरा है जिरा मैंने थोड़ा सा हलका सा रोस्ट के है रोस्ट होने के बाद उसको पाउडर बनाई है और मिंस वो जिरा पाउडर है रोस्टेड जिरा पाउडर अजवाई अब इसमें लाती हूं तील और पालक फ्यूरी और इसमें लादना है होई इस तेल इसको अच्छी तरह से मिलाना है देखो पालक ग्राइन करते समय उसकी प्यूरी बनाते समय अपने उसमें पानी लाला है थोड़ा सा तो इसको पानी की भी जलत नहीं पड़ती है अब मैं उसको हाथ से मस लोगे अच्छी तरह से उसको जादा पतला भी नहीं होना चाहिए जैसे आप रोटी के लिए बनाते हो नौर्मन पूरी के लिए बनाते हो उसको बनाए क्योंकि अच्छी तरह से अधा गंटे के बाद अच्छी तरह से फूल जाता है पूलने के बाद उसकी छोटी-छोटी पूरी बनाना है और तलना है देखा अधा गंटा हुआ है अधा अच्छी तरह से फूल गया है उसका थोड़ा से तेल लगा के मसर्ना है तर तक के लिए तेल भी गरम करने के लिए रखते हो काईब पत्त बाद इसे नहीं पूल भाँ के फिर पादगी एक बाद़ है इसका थोड़ा सा ओएल लगा के ऐसे गोलू इस तरह से सारी पूरिया बनाना है देखो हमारी पूरी लाट्के तैयर है हम अभी थोड़ा सा हम आता दर्जे वा आता फुल के ऊपर आता है क्या नहीं हो देखना है ठीक है अच्छी तरह से तेल गरत मुआ आता है हम अभी उसको तर्ट क्यों मेलान है अभी झाल सस्वाध्व क्योंrant रह समय हुआओः दो हम अभी जमनेशना है देखो पालक पूरी बन के तयार है यह जो पालक पूरी है आप कब भी ब्रेकफास्ट के लिए नहीं तो डिनर के लिए लंज के लिए भी खा सकते हो कोई मेहमान आये है जल से जल ही आप पालक पूरी उसके नास्टा के लिए ब्रेकफास्ट के लिए बना सकते है यह जो पालगपुरी बहुत easy recipe है ब्रेक फंस के लिए बहुत अच्छा मेनू है पालगपुरी आप कोई sauce के साथ कोई chutney के साथ भी खा सकते हो आप भी try कीजे अपके अनुभव हमारे साथ share कीजे आपको अच्छा लगा तो like कीजे मेरे channel के लिए subscribe कीजे फिर हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ गुड़ बाई